जो लोग BFA की तयारी कर रहे हैं या फिर जो आर्ट की फील्ड में जाना चाते हैं अपना करियर बनाना चाते हैं ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट होने जा रहा है इस वीडियो के अंदर आज आपको पता चलेगा कि बैचलर्स ओफ फाइन आर्ट यदि आप एक आर्टिस्ट बनना चाते हैं तो बैचलर्स ओफ फाइन आर्ट जाहतर लोग चूस करते हैं तो किस केस में आपको चूस करना चाहिए और किस केस में नहीं करना चाहिए बहुत ही इंपोर्टेंट पूरा वीडियो नहीं देखोगे कसम से कुछ समझ नहीं आएगा दिसलाइक करोगे और नेगिटिव कमेंट लिख करके चले जाओगे पूरा वीडियो देखोगे सलाम ठोक के जाओगे भईये क्या जानकारी दिये लास्ट वीडियो के अंदर भी मैंने आपको समझाया लेकिन आदे से लोगों ने क्या किया 50% लोगों ने पूरा देखा 50% लोगों ने क्या किया खाली खाली उसको 45 मिनट का वीडियो देखा 10 मिनट के वीडियो इतना लंबा वीडियो रामायन थी उसमें केवल और केवल 45 मिनट देखा और उसमें उसका टाइटल बड़ा थमनेल देखा सीधा जंप करके कमेंट करने पहुँच गये भाई साब उसको दिल से देखना, फ्री हो करके देखना एक तरह से, धन्यवाल So let's start the video जो लोग अभी बैचलर्स ओफाइन आर्ट की तयारी कर रहे हैं बहुत सारे लोग अभी बैचलर्स ओफाइन आर्ट के बारे में लोगों ने अपना रिसर्च किया हुआ है और वो अभी एक्जाम के लिए अपनी तयारी करने के लिए बैच चुके है उन लोगों के लिए काफी इंपोर्टेंट वीडियो है क्योंकि अब यह आपके करियर की बात है, एक बार यह आप जा रहे हुआ पर अपना जंप ले रहे एक तरह से और आर्ट फिल्ड में आप जा रहे हुआ अपने पूरा डिसीजन लिया है कि मुझे आर्ट फिल्ड के अंदर ही जाना है तो कुछ बातों का आपको पता होना चीज़ ठीए नमबर वन चीज़ बैचलर्स और फाइन आर्ट के बारे में इंटरनेट पे जितनी भी जानकारी अवेलेबल है पूरी की पूरी जानकारी एक बारे अच्छे से पढ़ी है और उन जानकारी में से भी में चीज़ क्या काम की है में चीज़ काम की यह होती है कि डिगरी मिलने के बाद जब आपके हाथ में चार साल के बाद जो बैचलर सो फाइनार्ट की डिगरी आती है वो एक उस पर्टिकुलर डिगरी से बीएफए की डिगरी से आपके पास कौन कौन सी जॉब्स आपको ओफर होती है ठीक है कोई ऐसा आपको पता चलना चाहिए कुछ ऐसी आप खुद से नॉलेज ले मैं तो आपको अगले वीडियो में बताऊँगा ही लेकिन पहले आप खुद से अपना रिसर्च करें इंटरनेट पे जितनी भी जानकारी है लिखी हुई पूरी की पूरी आप पढ़े कि BFA degree हाथ में आने के बाद क्या क्या मैं कर सकता हूँ यह चीज आपको बताऊने चीज़ अगर यह चीज पता है तो फिर आप best college के बारे में सर्च करते हो बेस्ट कॉलेज मैं आपको बता है था College of Art ठीक है अब College of Art के बारे में आपने सर्च किया है तो आपको पता होना चीए कि इसकी placement कितनी है ठीक यानि कि placement का मतलब आदे से लोगों को नहीं पता होगा तो placement वो चीज होती है कि जब आप final year में अपने होते हो basically मिल जाती है तो जोब प्लेजमेंट का मतलब आपको कॉलेज खतम होने से पहले lapse नहीं हे जाती है ema नहीं को सभी प्लेजमेंट करता है कि आपका कॉरससके मुद्फ चोर्सकाता है सबसे बड़ा कॉलेज और कोर्स कौन से है most importantly सबस्क्राइब कर रहा है तो उसको जो कंपनी आएगी प्लेजमेंट देने के लिए जो कंपनी होगी वो सेलरी कितना पे करेगी लाखों में पे करेगी ठीक है ना लाखों में सेलरी होगे आपकी 5-6 लाग 7 लाग पर मंत इस तरह है कि होती है high salary होती है high IT कि अगर मानलिजीए आपने डोको आ यडी क्या होता है बीटेक के लिए सबसे बड़ा कॉलेज उसी तरह से अभी तो उसका number भी active हो गया होगा call करके पता करो यार placement कितनी मिलती है है ना ये चारी चीज़े पता करो चार साल के बाद जो degree हाथ में आएगी उससे क्या-क्या मैं job कर सकता हूँ कितनी मैं पैसा कितना कमा सकता हूँ इसके बारे में search करना खुद से search करो liquid form में जो भी जानकारी available है जितने भी videos available है वो पहले search करना उसके बाद कल मैं एक नया video डालूँगा जिसमें आपको पूरी जानकारी दूँगा बी एफे के बारे में पूरा खोल के रख देंगे उसको लेकिन पहले खुद से search करो पहले खुद से बच्चा पढ़ता है बाद में teacher उसको बताता है चीज़े समझ में आती है अच्छे से ठीक है यह चीज़े ऐसा नहीं होना चीज़े कि बिना जानकारी कि आप सीधा जंप कर दो बी एफे के अंदर जानकारी पहले आवे रहे हैं समनी बढ़ा हो अभी बात करते हैं कि भाई बैचलर्स ओफाइन आर्ट में मान लिजिए आपका college of art में अभी मतलब बच्चे तयारी कर रहे हैं बी एफे की तयारी कर रहे हैं अगर suppose मतलब फर्ज कीजिए कि आपका भगवान ना करें मतलब भगवान ना करें कि आपका अगर selection नहीं होता है क्योंकि यहां पर देखो possibility अब हजारों बच्चे apply करेंगे उनमें से 50-60 बच्चे select हो जाएंगे बाकी सबों का नहीं होगा ठीक है यहीं कि जातर majority में बच्चों का यहां पर selection नहीं होगा तो वो बच्चे क्या करें सो मैं अपना एक recommendation देता हूं मानना है नहीं मानना है आपकी मरजी मैं recommend करता हूं कि यदि आपका किसी बड़े college में college of art जामिया मिया इसलामिया यह बड़े बड़े जो top के बड़े colleges है अगर इन में admission आपका नहीं होता है तो don't do BFA ठीक है बड़े ना करने की एक condition यह है कि भाई अगर बड़े college में admission नहीं होता है BFA मत करो अगर admission हो जाता है go for it नहीं होता है तो मत करो कोई और course चूज करो ठीक है बहुत सार नहीं होता है then there is no point of doing BFA जैसा course किसी third class college से करने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि यह वैसे एक underrated course माना जाता है और अगर तुमें गंदी faculty से पढ़ोगे इस course के बारे में डिग्री तो इसकी कोई काम की नहीं मैं बोलता हूँ main काम की चीज है कि क्या घ्यान मिलता है अपको और घ्यान अच्छा कौन देता है अच्छी faculty अच्छी faculty का मिलता है अच्छे college में और अगर अच्छे college में resolution नहीं हुआ तो क्या गाम की डिग्री ती है मत करो BFA उसके बाद क्या करना है अगर suppose आपका नहीं हुआ selection तो आपको पेली चीज तो BFA नहीं चूज चूज करना है उस चेस में ठीक है उसके बाद क्या करना है उसके बाद जो भी parents आपके बोलते हैं जो भी एक traditional course होता है बसिकल यह वोच करें ठीक है, BFA से better जो course होता है, more secure course है, like you can go forward तो मैं बोलता हूँ, आप BTEC, अगर science के background से हैं, तो आप BTEC करें, ठीक, BTEC करो, अगर आप मालो, suppose commerce के background से हो, CA करो भाई, CA में सब जा रहे हैं, definitely जाओ बड़ा हाथ मारो, बड़ी चीज़े, सबसे बड़ी चीज़े, तो सबसे पहले तो उस जगा हाथ मारो, जो सबसे बड़ करनी पड़ेगी, BFA में चलता हूँ, पढ़ाई नहीं करनी पड़ेगी, इसलिए चले जाते हैं, BFA में यही करना पड़ता है, ड्राइंग करनी पड़ती है, बच्पन से थोड़ा बहुत मैंने किया हुआ है, तो यार पढ़ाई में तो इंट्रेस है नहीं, मैट्स के सवा में अड्मिशन नहीं होता है, उस केस में फिर आप किसी दूसरे कोर्स को शिफ्ट हो जाए, यह गलती मत करना कि अगर कॉलेज ओफ आर्ट में किसी बड़े कॉलेज में अड्मिशन नहीं हुआ, तो किसी थर्ड क्लास कॉलेज से BFA करने बैठ गए, यह गलती मत करना, यह स पास स्किल नहीं होगा, और चार साल के बाद अन स्किल्ड BFA डिगरी होल्डर, जौब, जौबलेस माना जाता है एक तरा से, जौबलेस, क्योंकि स्किल नहीं है, उपर से BFA की डिगरी क्या करोगे भाई, कुछ नहीं कर पाओ कि ठीक, उस केस में, है ना, अल्टिमेटली स् चार मिनिट, मैं जब वहाँ पर देखता हूँ, चार मिनिट देख लिए, पांच मिनिट देख लिए, फिर आदा वीडियो देखने के बाद ही लोग नेगिटिव कमेंट करने लग गए, और कंक्लूजन पर पहुँच गए, डारेक्ट टाइटल देखा, और सीधा ठीक है न, ये चीज़ धान में रहे, All the best for your future, और तैयारी करते रहे, एक्साम की तैयारी करते रहे, कई लोगों ने बोला है, कि भाईया, उसके लिए बताओ, जो थियोरी पेपर का आपका टेस्ट रोग, उसके लिए वीडियो बनाओ, तो देखो, थियोरी पेपर के 11-12 की फाइन आर्ट की बुक आप जो है, वो पड़ा सकते हो, और एक बुक होती है, मैंने बोला था, उसका भी लिंक दिया था, लेकिन लोगों ने बोला कि या भी सके लिए तो मैं आफॉर्ड भी नहीं कर सकता, उतना मेरे पास टाइम भी नहीं कि मैं किताबे पढ़ू, सो अब मैं आपको important questions की list बता हूँ ठीक है, अगले वीडियो में, important questions मतलब ये questions तो पक्का ही करके जाना है आपको, क्योंकि exam नजदीक है आपका, important questions करके चले जाना, आपको help में लेके आप इसे था, ठीक है, all the best, वीडियो को like कर देना, और चैनल को subscribe कर देना, बहुत ही important वीडियो होगा, अगला वीडियो हमारा ठीक है, धन्यवार